नमस्कार साथियों, स्वागत और अभिनंदन। आज का जो हमारा सेशन रहेगा वो रहेगा आपके दिसंबर दिसंबर 2022 के अंदर जो करंट के क्वेश्चन हमारे लिए कुछ बच गए थे। वैसे बहुत सारी चर्चा हमने कर ली थी, लेकिन अंतिम कुछ दस दिनों में जो दिसंबर माह के अंदर क्वेश्चन बने उनसे संबंधित ये हमारा सेशन रहेगा। ठीक है, तो देखिए, एक तो हमारे लिए important, very very important, Sharad Mahotsav. कौन सा महोत्सव? शरद महोत्सव। पहले हम पोस्टर की चर्चा कर लेते हैं। देखिए, पर्यटन विभाग द्वारा, कौन से विभाग द्वारा? पर्यटन विभाग द्वारा रन फॉर माउंट आबू से हुई तीन दिवसीय शरद महोत्सव की शानदार शुरुआत। 31 दिसंबर तक चलने वाले इस महोत्सव में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। यानी कि बात यह है कि पर्यटन विभाग द्वारा शरद जो महोत्सव है उसकी जो शुरुआत है वो 29 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक, यानी कितने दिवसीय? तीन दिवसीय ये महोत्सव मनाया जाएगा। कहां पर मनाया जाएगा? माउंट आबू सिरोही। आपके एग्जाम के लिए तीन क्वेश्चन हैं। एक तो ये कि हाल ही में 2022 शरद महोत्सव का आयोजन कितने दिवसीय था? तीन दिवसीय। कब से लेकर कब तक? 29, 30 और 31 दिसंबर। कहां पर? तो याद रखिएगा माउंट आबू सिरोही। और याद रखिएगा रन फॉर माउंट आबू, तीन दिवसीय शरद महोत्सव। ठीक है, बस इतनी सी बात आपको याद रखनी। अगली बात देखिए, अगली है खेल एवं युवा मामले तथा जनसंपर्क विभाग के राज्य मंत्री श्री अशोक चांदना को leader of, very very important याद रखिएगा, लीडर ऑफ डिकेड का सम्मान। कहने का मतलब वैश्विक संस्था है जिसका नाम है विमन इकोनॉमिक फोरम की ओर से नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में किया गया सम्मानित। याद रखिएगा कि राजस्थान के जो खेल मंत्री हैं और युवा मामले और जन संपर्क विभाग अशोक चांदना जी, इनको वैश्विक एक संस्था जिसका नाम है विमन इकोनॉमिक फोरम, उनके द्वारा आयोजित कार्यक्रम नई दिल्ली में इनको सम्मानित किया गया है। किससे? लीडर ऑफ डिकेड से। याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है ये। ठीक है, इसके अलावा देखिए और फैक्ट, अभी हाल ही के अंदर यानी दिसंबर 2022 को, दिसंबर 2022 को ये जो जल जीवन मिशन है इसकी रैंकिंग जारी हुई है, जिसके तहत राजस्थान को देश में कौन सा स्थान मिला है? याद रखिएगा तीसवां। तो इसके अंदर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश भी शामिल है। ठीक है, उस आधार पर राजस्थान को देश में कौन सा स्थान मिला है? तीसवां, याद रखिएगा। ये जो रैंकिंग है ये दिसंबर 2022 को आई है। ठीक है, तो दिसंबर 2022 को जारी जल जीवन मिशन रैंकिंग में राजस्थान को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तीसवां। एक याद रखिएगा, पन्ना धाय, आप सब जानते हैं पन्ना धाय, जिन्होंने मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह की रक्षा के लिए अपने पुत्र चंदन का बलिदान दिया था, इसीलिए पन्ना धाय को त्याग व बलिदान की मूर्ति के रूप में याद किया जाता है। तो पन्ना धाय से संबंधित दो बातें हैं। एक तो अभी हाल ही के अंदर आपको पता होगा, भारत के जो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह जी, उनके द्वारा पन्ना धाय की जो प्रतिमा है उनका अनावरण किया गया था उदयपुर में, और अब राज्य सरकार द्वारा पन्ना धाय का पेनोरमा स्थापित किया जाएगा। कहां पर? तो याद रखिएगा पांडोली चित्तौड़गढ़। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पन्ना धाय का पेनोरमा कहां स्थापित होगा और इनकी प्रतिमा का अनावरण तो वैसे कौन करके गए थे? हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी। कहां पर? उदयपुर में। आपको पता ही होगा वीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का भी अनावरण किया था सालवा कल्ला जोधपुर में। ठीक है, एक याद रखिएगा टी ट्वेंटी फोर यानी कि टाइगर, टाइगर जिसका नाम था उस्ताद, उसके हाल ही में मृत्यु हो गई है। उसका संबंध कौन से पार्क से था? तो याद रखिएगा सज्जनगढ़ बायोलॉजिकल पार्क। एक आपको यहां पर बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहता है। देखिए राजस्थान का प्रथम जो बायोलॉजिकल पार्क है वो सज्जनगढ़ है, लेकिन जो प्रस्तावित हुआ था पहला वो था नाहरगढ़, लेकिन बन पहले कौन सा गया था? सज्जनगढ़। इसीलिए याद रखिएगा राज्य का पहला या फर्स्ट बायोलॉजिकल पार्क कौन सा है? सज्जनगढ़, जो कहां पर है? उदयपुर में। तो यहां पर टाइगर उस्ताद की मृत्यु हो गई, पन्ना धाय का पेनोरमा और दिसंबर 2022 के अंदर जल जीवन मिशन। ठीक है, नेक्स्ट इसके अलावा देखिए, इसके अलावा है आपके तिरसठवीं वार्षिक कला प्रदर्शनी जो कब लगाई गई? 24 दिसंबर 2022 को। किसके द्वारा? राजस्थान ललित कला अकादमी जयपुर द्वारा। कहां पर? तो झालाना स्थित है अकादमी संकुल की कला दीर्घा में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हाल ही 2022 में कौन सी वार्षिक कला प्रदर्शनी लगाई गई थी? तो याद रखिएगा तिरसठवीं। या ऐसा पूछ लेगा कि हाल ही में तिरसठवीं वार्षिक कला प्रदर्शनी का आयोजन राजस्थान ललित कला अकादमी जयपुर द्वारा झालाना स्थित अकादमी संकुल की कला दीर्घा में कब किया गया? तो याद रखिएगा 24 दिसंबर 2022। एक ये पार्क बनेगा, स्टेट्स पार्क, ठीक है, हाँ, यानी कि मानसिक तौर पर बहुत ज्यादा हम स्ट्रेस ले लेते हैं, उसी की तरज पर। वैसे अभी नहीं खुला है ये, ये जनवरी के अंदर, अभी ये निर्माणाधीन है, याद रखिएगा, ठीक है। और एक भीलवाड़ा का स्थान है चांदगढ़, जहां से हाल ही के अंदर किसके भंडार मिले हैं? तांबे के। जैसे हम हनुमानगढ़ और बीकानेर के क्षेत्र पढ़ के आए हैं ना, जहां पर हमें पोटास के भंडार मिले हैं, उसी प्रकार भीलवाड़ा का एक क्षेत्र है चांदगढ़, जहां से हमें किसके? तांबे के भंडार मिले हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगली बात देखिए, राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी कि आरपीसी, राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी कि कौन सी? आरपीसी। आरपीसी का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया हाल ही में? तो याद रखिएगा सेवेंटी फोरवां, चौहत्तरवां स्थापना दिवस। यानी कि राजस्थान लोक सेवा आयोग, इसका गठन कब हुआ? तो याद रखिए 22 दिसंबर 1949 को, ठीक है। और इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन? तो याद रखिए संजय श्रोत्रिय। और कुल सदस्य कितने हैं? तो सात तो सदस्य और एक अध्यक्ष, टोटल आठ। टोटल कितने हैं? याद रखिएगा आठ। तो राजस्थान लोक सेवा आयोग का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? सेवेंटी फोरवां, ठीक है, 22 दिसंबर 1949 इसकी स्थापना। वर्तमान अध्यक्ष हैं संजय श्रोत्रिय और कुल सदस्य कितने हैं? तो सात तो सदस्य हो गए और एक आपके अध्यक्ष, टोटल कितने हो गए? आठ। अच्छा, एक याद रखिएगा कि राष्ट्रीय स्तर पर राजस्थान को पहली बार खनन क्षेत्र में पुरस्कार मिला है, और वो भी कौन सा? दूसरा। ये पूरी लाइन समझ में आई? राजस्थान को पहली बार राष्ट्रीय स्तर पर खनन क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार मिला है? दूसरा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट। अभी हाल ही में आपको पता होगा सरदार शहर जो चूरू के अंदर है वहां पर उपचुनाव हुए थे और उस उपचुनाव में विजय कौन हुए थे? याद रखना है अनिल कुमार शर्मा, जो कौन सी पार्टी से संबंधित है? कांग्रेस से, ठीक है। एक याद रखिए, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार किसे मिला है? उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार, तो याद रखिएगा आशीष देव चारण को, जिनका संबंध जोधपुर से है। किनके द्वारा दिया गया? तो राष्ट्रीय संगीत नाटक अकादमी द्वारा। आपको पूछा जा, जा सकता है राष्ट्रीय संगीत नाटक अकादमी द्वारा उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार से सम्मानित कौन? आशीष देव चारण, जो कहाँ के हैं आपके? याद रखिएगा जोधपुर के, ठीक है। एक आपके याद रखिएगा Jai Rangam Jaipur theatre festival, Jai Rangam Jaipur theatre festival, जिसका आयोजन 28 से लेकर 24 दिसंबर 2022 को आयोजित किया गया था। कहां पर? जवाहर कला केंद्र जयपुर में, और इसका उद्देश्य था राजस्थान की कला संस्कृति को बढ़ावा देना, ठीक है। और एक महिला का नाम याद रखिए सगुन अग्रवाल, जिनका संबंध बीकानेर से है। अभी हाल ही के अंदर मिसेज इंडिया वॉशिंगटन 2022 का खिताब जीता था इन्होंने, ठीक है। तो ये प्रमुख बात याद रखिएगा आपके जयरंगम जयपुर थिएटर फेस्टिवल, ठीक है। तो ये बातें थी आपके दिसंबर माह की कुछ विशेष, कुछ हमने बातें कर रखी है, चाहे वो पुरस्कार हो कुछ भी हो, बाकी ये कुछ और विशेष बातें, ठीक है। कल हम फिर मिलेंगे। इस पूरे 2022 के अंदर जो जो प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं उनका संबंध किससे है और उनका खेल कौन सा है, जो अभी चाहे बास्केटबॉल विजेता रही हो या कोई भी हो, उनके बारे में सेशन रहेगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।